तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ कि क्या 12th की क्लास PCP से पास करने के बाद क्या BOT का जो कोर्स है वो किया जा सकता है के नहीं हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हो एजुकेशनल वर्ड्स टर्च जना तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ बेचलर ओफ अकूपेशनल थेरपी कोर्स के बारे में को शुरू करते हैं तो आप में से कई स्टूडन्स का दोस्तों जे डाउट होता है कि कैन आई डू BOT कोर्स आफ्टर 12th PCB जारी 12th की क्लास PCB से पास करने के बाद क्या BOT का जो कोर्स है वो किया जा सकता है के नहीं तो मैं उताना चाहता हूँ जी हाँ आप 12th की क्लास PCB से पा है कि आपको जो 12th की क्लास है उसे आपको पास करने पड़ेगी तो आपको 12th की जो क्लास है वो आपको PCB के सब्जेक्टों के साथ आपको पास करने पड़ेगी जिसमें आपको Physics, Chemistry और जो Biology का जो सब्जेक्ट ने वो आपको compulsory पढ़ना ही पड़ेगा तो 12th की क्लास PCB के सब प्रजेक्टों के साथ पास करने के बाद आपको इस कोर्स में अडिमिशन मिल जाएगा तो अंति में दोस्तों मैं आपको इतना पताना चाहता हूँ कि आप 12th की किलास PCP से पास करने के बाद आप जो BOT का जो कोर्स है उसे आप कर सकते हो तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BOT कोर्स के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिसकस किया है मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माद्यम से काफी अच्छी जानकारी आपको प्राफ्त हुई होगी और अगर आपको किसी भी परकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कम वीडियो पसंद आई है तो अब वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत वूलना धन्यवाद